पहले हमने बात की थी उदात्त के पांच स्रोतों पर। पांच जो स्रोत होते हैं उदात्त के, उन स्रोतों के अलावा longinus ने कुछ ऐसे तत्वों की बात की जो उदात्त को प्रभावित करते हैं बुरे तरीके से, यानी उन्हें दोष कहते हैं, उन्हें अवरोधक दोष कहते हैं या उन्हें उदात्त के बाधक तत्व कहते हैं। उदात्त के बाधक तत्व वे होते हैं जो उदात्त में बाधा उत्पन्न करते हैं। यानी ऐसे कुछ दोष होते हैं जिनकी वजह से किसी भी रचना में उदात्त तत्वों की निष्पत्ति नहीं होती है। ऐसा, ऐसे तीन अवरोधक दोषों के बारे में longinus बात करते हैं। तो तीन दोष कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है शब्दाडंबर, दूसरा है बालेता, जिसे क्या कहते हैं, बचकानापन भी कहते हैं, और जिसे बालिशता भी कहते हैं, बालिशता यानी कि बच्चे की तरह हरकत करना। शब्दाडंबर, बालेता, बच, जिसको बचकानापन या बालिशता भी कहते हैं। और तीसरा है भावा आडंबर, भावा आडंबर, भावा आडंबर जिसमें अनियंत्रित आवेग आएंगे, अनियंत्रित आवेग। जब हम दूसरे तत्व की बात कर रहे थे, दूसरे स्रोत की बात कर रहे थे, तब हमने बात की थी कि longinus कहते हैं कि आवेग तीव्र गति से आने चाहिए, लेकिन वे नियंत्रित होने चाहिए। अनियंत्रित आवेग भावा आडंबर का कारण बन जाते हैं और वो क्या है, अवरोधक दोष है। और बाल्यता क्या होती है, बचकानापन, यानी बड़े होकर भी बच्चे जैसी हरकत करना या किसी रचनाकार द्वारा ऐसी हरकतें करना जिससे कि उसमें जो गांधीर्य है, जो गुरु गांधीर्य रहता है रचना का, वो कम हो जाए, तो ऐसी हरकत को बाल्यता या बालिशता कहा जाता है। और शब्द आडंबर यानी शब्दों का अतिशयोक्तिपूर्ण, अतिशयोक्तिपूर्ण वर्ण या चयन।
यानी जिन शब्दों की जहां आवश्यकता नहीं हो उन शब्दों का वहां प्रयोग कर देना शब्द आडंबर कहलाएगा। तो अगर सीधा सरल सवाल अगर बन जाए तो ये बनेगा कि निम्नलिखित में से Longinus ने उदात्त के अवरोधक दोष में नहीं माना है। एक होगा शब्दा शब्दाडंबर, बालेता, भावाडंबर और उसके साथ एक और कोई भी दे सकते हैं। तो चौथा ऑप्शन अपना हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शब्द आडंबर। शब्द आडंबर, शब्द आडंबर क्या होता है? शब्दों का चमत्कार या शब्दों का आडंबर, यानी ऐसी प्रवृत्ति जिसमें रचनाकार रचना की भव्यता बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के प्रयास में शुष्क व क्षीण पहलुओं को कम करने की कोशिश में, शुष्क व क्षीण यानी जो हीन तरीके के पहलू है उनको कम करने की कोशिश में क्या करता है, शब्दों के जाल बुनने लगता है, शब्दों के जाल बुनने लगता है और तभी शब्द आडंबर आ जाता है। तो ऐसी प्रवृत्ति, ऐसी प्रवृत्ति जिसमें रचनाकार किसी रचना को भव्यता देने के लिए, प्रयास क्या रहता है, भव्यता देना, भव्यता देने के लिए एवं शुष्क व नीरस कह सकते हैं, नीरस पहलुओं को दूर करने के लिए, दूर करने के लिए कुछ चमत चमत्कारिक चमत्कारिक शब्द जाल, शब्द जाल बुनता है, बुनता है, उसे क्या कहते हैं? शब्द आडंबर कहते हैं। शब्द आडंबर यानी शब्दों का मिथ्या प्रयोग, शब्दों का मिथ्या प्रयोग जिसका कोई अर्थ नहीं हो, जिसमें सत्यता नहीं हो, जिसमें सच्चाई नहीं हो, ऐसे शब्दों का जाल जब बुनने लगता है तब रचना का औदात्य समाप्त होने लग जाता है। ये बात है। मुख्य बात क्या है कि शब्दों का ऐसा जाल बुनने से दूर रहना चाहिए। Longinus क्या कहते हैं कि अगर उदात्तता बचाए रखनी है रचना की तो प्रयास के साथ किसी भी रचना के मूल भाव पर या उदात्त भाव पर अतिक्रमण नहीं करना चाहिए। वे कहते हैं कि जब रचनाकार उदात्त के लोभ में, किसके लोभ में आकर? उदात्त के लोभ में आकर, आता तो उदात्त के लोभ में है कि मुझे उदात्त की स्थापना करनी है, सोच ये रहती है, लेकिन हो जाता है नुकसान, पता ही नहीं चलता। जब रचनाकार उदात्त के लोभ में काव्य के उदात्त पक्ष पर शब्दों से अतिक्रमण कर दे, किससे अतिक्रमण कर दे? शब्दों से, यानी ऐसे शब्दों का प्रयोग कर दे जो पाठक या श्रोता को समझ में नहीं आए, जो उसकी पहुंच से बाहर हो, ऐसे मिथ्या शब्दों का प्रयोग कर दे तो वहां पर शब्द आडंबर होगा और वो उदात्त को नष्ट करने का काम कर देगा। तो इसे हम ऐसे कह सकते हैं कि जब रचनाकार उदात्त के लोभ में, यानी उसका लक्ष्य तो साध्य तो उदात्त की स्थापना है, साध्य तो उदात्त की स्थापना है, लेकिन हो उल्टा जाता है। जब रचनाकार उदात्त के लोभ में शब्द, शब्दों का मिथ्या प्रयोग कर देता है, तब देता है, तब औदात्य नष्ट होने लगता है। औदात्य क्या होने लगता है? नष्ट होने लगता है। यानी अगर औदात्य बचाना है तो शब्द चयन उचित रखना पड़ेगा, शब्द आडंबर से दूर रहना पड़ेगा। अगर शब्दों से हम उदात्त पर अतिक्रमण कर देंगे, शब्दों के माध्यम से हम जो उदात्त भाव है, जो मूल भाव है रचना का, उसका अतिक्रमण कर देंगे तो फिर हमें उदात्त तत्वों की प्राप्ति नहीं होगी, वो रचना सर्वश्रेष्ठ नहीं हो सकती। जब शब्द जाल रचना के उदात्त तत्व या मूल भाव उदात्त तत्व पर अतिक्रमण कर देता है, अतिक्रमण यानी शब्द जाल इतना हो जाता है कि उदात्त तत्व या जो मूल उद्देश्य था वो कहीं छुप जाए। जब शब्द जाल रचना के उदात्त तत्व पर अतिक्रमण कर दे तब रचना का औचित्य होने लगता है, औचित्य होने लगता है, अर्थात उसकी श्रेष्ठता गायब होने लगती है, श्रेष्ठता लुप्त होने लगती है, लगेगी। श्रेष्ठता जो है वो लुप्त होने लगेगी। किससे? अगर शब्द जाल उदात्त तत्व पर अतिक्रमण कर दे या ऐसे शब्दों का प्रयोग हो जाए, ऐसे अतिशयोक्तिपूर्ण शब्दों का प्रयोग हो जाए कि पाठक या श्रोता उनको समझ न पाए, उनका कोई औचित्य न रह जाए, तो वहां पर शब्दा आडम-, शब्दा आडंबर होगा और वो शब्दा आडंबर क्या कर देगा? रचना की उदात्तता या श्रेष्ठता को खा जाएगा। इसलिए शब्दा आडंबर से दूर रहने की बात Longinus करते हैं और उसके साथ ही साथ कहते हैं, एक और परिभाषा उन्होंने दी कि जब भाषा में, जब भाषा में प्रयास युक्त, प्रयास युक्त, प्रयास युक्त मतलब अनायास आते हैं वे शब्द ठीक है, लेकिन अगर प्रयास युक्त शब्दों का, जब भाषा में, भाषा में प्रयास युक्त शब्द, शब्दों की मात्रा बढ़ जाती है, बढ़ जाती है, तब शब्दा आडंबर या मिथ्या शब्दों की आवृत्ति हो सकती है, तब शब्द आडंबर होगा। यानी प्रयास सहित अगर हम नए नए शब्दों को प्रयोग करते हैं तो उस काव्य रचना में उदात्त तो प्रभावित होगा। किसकी वजह से? शब्दों के मिथ्या प्रयोग की वजह से। किसकी वजह से? शब्दों के व्यर्थ या ढोंगी प्रयोग से। इसके लिए Longinus ने एक बढ़िया से शब्द का प्रयोग किया, ढोंगी व्यक्ति का प्रयास, ढोंगी व्यक्ति का प्रयास। और इस प्रयास युक्त भाषा के लिए ढोंगी व्यक्ति का प्रयास शब्द जो Longinus ने लिया वो सोफिक्लिस या सोफोक्लिस जो है वहां से उन्होंने उधार लिया था। वे खुद कहते हैं कि ढोंगी व्यक्ति का, यहाँ पर हम कह सकते हैं कि प्रयास युक्त भाषा को Longinus ने सोफोक्लिस सोफोक्लीस से शब्द उधार लेकर उधार लेकर परिभाषित किया परिभाषित किया। तो शब्द क्या था? ढोंगी व्यक्ति का प्रयास, ढोंगी व्यक्ति के प्रयास, ढोंगी व्यक्ति के प्रयास, यानी ऐसा व्यक्ति जो वास्तव में वो है नहीं और वो बन जाए कि मैं ऐसा हूँ। किसी के पास कोई ज्ञान नहीं है शास्त्रों का और वो अपने आप को कह दे कि मैं बहुत बड़ा, तो वो ढोंगी होगा। क्या होगा? ढोंगी होगा। और यहाँ पर शब्द आडंबर है, उसके लिए Longinus ने ढोंगी व्यक्ति का प्रयास शब्द का प्रयोग किया। क्यों? क्योंकि Longinus कहते हैं कि उचित जगह पर उचित शब्दों का प्रयोग ही अच्छा लगता है, श्रेष्ठ माना जाता है, उदात्त में वृद्धि करता है। अगर हम ढोंगी शब्दों का प्रयोग करेंगे तो हमारा काव्य उदात्त तत्वों से दूर हो जाएगा। और जब किसी भी रचना में सच्चाई नहीं रहती तो वो रचना उदात्त हो ही नहीं सकती। Longinus ने कहा कि जब शब्दों के मिथ्या प्रयोग से प्रयोग से सच्चाई, जब शब्दों के मिथ्या प्रयोग से सच्चाई रचना से कोसों दूर हो जाती है, कोसों दूर जाती है, तब उसमें उदात्त तत्व अपने आप नष्ट हो जाएगा, अपने आप नष्ट हो जाए। यानी जहाँ सत्य नहीं है, जहाँ सच्चाई नहीं है, वहाँ पर उदात्त नहीं रहेगा। Longinus ने व्यवहारिक ज्ञान की बात करते हुए कहा कि जहाँ सच्चाई नहीं होगी वहाँ पर आपको उदात्त भाव नहीं मिलेगा। और Longinus आखिर में कहते हैं कि हमें हमेशा शब्द आडंबर से, शब्द आडंबर से रचनाकार को बचकर रहना चाहिए, बचकर रहना चाहिए। अगर उसे श्रेष्ठ कृति की रचना करनी है या उदात्त तत्व की स्थापना अपनी रचना में करनी है तो शब्द आडंबर से दूर रहना पड़ेगा, तभी औदात्यपूर्ण रचना हो सकेगी। ये था शब्द आडंबर, जिसमें शुष्क एवं सीन भाषा का प्रयोग बचाने के लिए कवि नए शब्दों का प्रयोग करता है नवीनता के आग्रह। ये सारे दोष आते हैं, वे आते हैं नवीनता के आग्रह में। लेखक या कवि जो भी हो या जो भी रचनाकार हो, वो ये सोचेगा कि मैं कुछ नया करूं, और नया करने के चक्कर में अक्सर क्या हो जाता है, क्या हो जाता है कि रचना या तो अलंकारों के चमत्कार में पढ़ करके उसके औदात्य को नष्ट कर लेती है, या शब्दों के चमत्कार में पढ़कर उसका औदात्य नष्ट हो जाता है, उसका मूल भाव नष्ट हो जाता है। तो जब Longinus के अनुसार कोई रचनाकार किसी श्रेष्ठ कृति की रचना करने बैठे तो उसे हमेशा अपने उदात्त तत्व या अपने लक्ष्य पर ध्यान देना चाहिए और उसके लिए उसे ज्यादा नवीनता का आग्रह नहीं रखना चाहिए। ये है शब्द आडंबर। अब हम बात करते हैं दूसरा जो तत्व है वो है बालेता। बालेता या बचकानापन। दूसरा है बालेता, बचकानापन, या फिर इसी को कहते हैं बालिशता। बालिशता, बालेता कहो, बचकानापन कहो, बालिशता कहो, या पंडिताऊ दृष्टि कहो। पंडिताऊ दृष्टि यानी Longinus ने कहा कि प्रदर्शन का जहां भाव हो, प्रदर्शन का भाव हो, जिसमें पंडित मतलब पंडित नहीं है, फिर भी अपने आप को कोई व्यक्ति कह दे कि मैं बहुत बड़ा शास्त्र का ज्ञानी हूं, मैं बड़ा पंडित हूं, ऐसी दृष्टि रखे, वास्तव में पंडित है तो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पंडित दृष्टि रखे और वास्तव में वो पंडित नहीं है, उसके लिए बचकानापन शब्द का प्रयोग Longinus ने किया। Longinus क्या कहते हैं कि बालेता या बचकानापन सबसे निम्न स्तर का दोष है, सबसे शूद्र स्थिति का दोष है। बचकानापन सबसे क्षुद्र दोष है। Longinus खुद कहते हैं कि बाकी वाले दोष है तो भी चल जाएंगे, लेकिन अगर कोई गंभीर गुरु गांधीर्य युक्त रचना की जाती है और वो रचनाकार अगर कोई बचकानेपन की हरकत करता है तो वो माफ करने के योग्य नहीं रहेगा। इसके साथ साथ बचकानेपन को शूद्र या निम्न दोष तो कहा ही कहा, एक और शब्द कहा जगन, जघन्य दोष। जघन्य दोष या सबसे बड़ा दोष, जघन्य दोष या सबसे बड़ा दोष, ये चीज कही थी। बचकानापन शूद्र दोष है, जघन्य दोष है, इसे पंडिताऊ दृष्टि या प्रदर्शन वाली दृष्टि भी उन्होंने कहा था। और बचकानापन आता का कैसे है कि अगर कोई व्यक्ति जब कोई रचनाकार अपनी अप्रौढ़, अप्रौढ़ यानी जो गंभीर दृष्टि है, अप्रौढ़ हरकत साहित्य में प्रस्तुत कर देता है, प्रस्तुत कर देता है, तब बालिशता दोष आ जाता है, दोष होता है। यानी जिस हरकत को नहीं करना चाहिए ऐसी छोटी मोटी कोई हरकत कर दे, ऐसी बात करे पांडित्यपूर्ण जिसकी वहां पर जिसका कोई औचित्य नहीं है, इस प्रकार की बात कर दे तो उसे बचकानापन या बालिशता कहा। और ये भी कैसे आती है किसी भी कृति में, इसके आने का भी कारण ये रहता है, Longinus खुद कहते हैं कि रचनाकार अपनी रचना को असाधारण या आकर्षक बनाने के लिए, असाधारण या फिर आकर्षक बनाने के लिए अतिरिक्त प्रयास करता है, प्रदर्शन का प्रयास करता है, और इसी अतिरिक्त प्रयास के चक्कर में वो अप्रौढ़ हरकतें कर बैठता है, प्रदर्शन वाली हरकतें कर बैठता है, तभी उदात्त में बाधक तत्व बाल्यता आती है। क्या कहा Longinus ने कि जब रचनाकार रचना को असाधारण या आकर्षक बनाने के लिए, उसमें नवीनता लाने के लिए, वही बात, उसमें नवीनता लाने के लिए अतिरिक्त प्रयास करता है, तब वह केवल कृत्रिम रचना ही कर पाता है, तब वह केवल कृत्रिम रचना ही कर पाता है, उसमें उदात्तता नहीं रहती है। तो जब कोई रचनाकार किसी रचना को असाधारण असाधारण, आकर्षक, उदात्त या नवीन बनाने के चक्कर में, नवीन बनाने के चक्कर या प्रयास में प्रयास में अप्रौढ़ हरकत कर बैठे, अप्रौढ़ हरकत कर देता है, कर दे या मिथ्या पांडित्यपूर्ण बात करे, बात करने लगे, तब साहित्य से या उस रचना से से उदात्त तत्व उदात्त तत्व विलीन हो जाता है, विलीन हो जाता है। इसका अर्थ ये है कि जब आप पांडित्य या प्रदर्शन के चक्कर में आ जाते हो, अतिरिक्त प्रयास करते हो और उस कृति को आकर्षक या असाधारण बनाने की कोशिश करते हैं, तब वह रचना औदात्य विहीन हो जाती है, उसमें किसी प्रकार की कोई उदात उदात्तता नहीं रहती। और आगे वे Longinus खुद क्या कहते हैं कि जब प्रदर्शन या पंडितापन अधिक हो जाता है किसी रचना में, तब उदात्त दब जाता है, तब उदात्त दब जाता है। ये बात इसी में आ गई थी कि तब साहित्य रचना से उदात्त तो विलीन हो जाता है। तो किसको नकारा? Longinus ने प्रदर्शन या मिथ्या पंडितापन, इन शब्दों का आ सकता है कि ये क्या है, प्रदर्शन क्या है, शब्दाडंबर है, मिथ्या प्रदर्शन शब्दाडंबर है, या बालेता है, या भावाडंबर है। तो क्या होगा? मिथ्या प्रदर्शन जो है वो बचकानापन है। मिथ्या प्रदर्शन या मिथ्या पांडित्य दृष्टि को उदात्त के लिए हद घातक बताया, बेहद घातक बताया। Longinus मुख्य बात कहते हैं कि आपको प्रदर्शन का प्रयोग नहीं करना है, जितना आपको आ रहा है सीधे सरल तरीके से उसको एक्सप्रेस कर दीजिए, आपकी कविता या आपकी जो भी रचना है वो सर्वश्रेष्ठ बन जाएगी। लेकिन हम पंडितपन के चक्कर में पड़ गए कि नवीनता, विशेषकर जो नवीनता का आग्रह है, नवीनता के आग्रह में रचनाकार के प्रदर्शन या बचकानेपन में पड़ जाता है। कुंवर नारायण ने कहा था कि बात की चूड़ी मर गई, बात की चूड़ी मर गई। बात की चूड़ी क्यों मरी? अलंकार के चक्कर में, कभी भाषा के चक्कर में जो मूल भाव था, जो रचना जिस उद्देश्य से कवि करना चाहता था, वो उद्देश्य तो भटक गया। क्यों? वहां पर भी ये नवीनता का आग्रह कि मैं सबसे अलग हूँ, ये बात हर कवि, हर लेखक, हर रचनाकार को दुखी करने वाली रहती है। तो कभी भी हमें मौलिकता का ध्यान तो रखना है, लेकिन मौलिकता के चक्कर में जो बात कह रहे हैं उसमें इतना चमत्कार या इतना प्रदर्शन नहीं आना चाहिए कि उस रचना का मूल भाव ही भूल जाए और पाठक उसको पढ़े तब उसे समझ में न आए। ये है बाल्यता या बालिशता।